Hello everyone, good morning. So आज हम डिस्कस करेंगे हमारे best 200 current affair October month का पार्ट नंबर सेकंड। तो इस वीडियो को लेके आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है dr vipan goyal। सो देखते हैं जी आगे। आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं और इस लेक्चर की पीडीएफ आपको Telegram channel dr vipan goyal के नाम से मिल जाएगी। यहाँ पे सारे लेक्चर्स की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है और प्लस आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं dr vipan goyal के नाम से। और मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स और दूसरा कोर्स आता है हमारा जीएस कोर्स। तो आप इन कोर्सेज को परचेज़ कर सकते हैं। अगर आप किसी भी government exam, SSC, railway, defence, state exam, state PCS exam की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये दोनों कोर्सेज हेल्प करेंगे। दस हज़ार एमसीक्यू कोर्स ईएमआई के ऊपर भी अवेलेबल है और जीएस कोर्स जो है आपको एक कोड लगाना है, वीआईपी फाइव हंड्रेड डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये आज, अ, जो है कल लास्ट डेट है, थर्टी फर्स्ट, अ, कल लास्ट डेट हो जाएगी और आप परचेज़ कर सकते हैं। तो करना क्या है, StudyIQ की ऐप आपको डाउनलोड करनी है। जैसे आपने StudyIQ की ऐप डाउनलोड करी, होम पेज नज़र आएगा। होम पेज में यहाँ पे बेस्ट सेलिंग कोर्स नज़र आएगा आपको। बेस्ट सेलिंग कोर्स में यहाँ पे व्यू ऑल का बटन दबाना, जैसे ही दबाएंगे ये कोर्स आपको तीसरे चौथे नंबर पे दिख जाएगा और टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स आपको लास्ट में जाके दिख जाएगा। तो जाइए अपने कोर्सेज को परचेज कीजिए और अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाइए। Start with the question. Question है, which state has launch the Swanirbhar Nari Atmanirbhar Assam scheme. Swanirbhar Nari Atmanirbhar Asom योजना जो है शुरू किसने करी, फॉर द विमेन एम्पावरमेंट है। और ये सरकार कौन सी है आपकी, असम सरकार ने ये स्टार्ट करी। आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा। असम सरकार के जो सीएम हैं वो कौन हैं, सर्बानंदा सोनोवाल हैं और जगदीश मुखी जो हैं यहाँ के गवर्नर हैं। कैपिटल जो है असम की क्या है, दिसपुर है। और अभी हाल ही में असम गवर्नमेंट ने जो है टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए एंटरप्रेन्योरशिप को जो है एक से बीस लाख रुपए तक देने की बात करी थी इन्होंने। और प्लस, अ, जो है अभी रिसेंटली असम स्कीम, असम ने एक स्कीम चलाई थी, that is called Swayam, Swayam scheme. What is the meaning of Swayam, Swayam scheme? That is Swami Vivekananda Assam youth empowerment scheme. और इसके अंदर जो है थाउजेंड करोड़ रुपए की जो है लागत लगेगी, जिसमें पचास हज़ार रुपया हर, अ, पचास हज़ार रुपया जो है यूथ को मिलेगा for the, uh, start of the venture. अगर वो अपना नया बिजनेस वेंचर स्टार्ट करना चाहता है तो पचास हज़ार रुपया ले सकता है। असम के बारे में और भी बात कर सकते हैं हम। असम की जो है आपकी यहाँ पे मानस नेशनल पार्क है, काजीरंगा नेशनल पार्क है, ओरांग नेशनल पार्क है, डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क है और नामेरी नेशनल पार्क है, ठीक है। और बिहू डांस यहाँ का फेमस बहुत है, बिहू डांस। और दीपोर बिल, दीपोर बिल जो है यहाँ की लेक है। This is important. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा, Assam is the correct one.
कौन से बैंक ने कोलैबोरेशन करी है गूगल पे और वीज़ा के साथ एस क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने की? Ace credit card, Ace credit card जो लॉन्च करेगा वो गूगल पे और वीज़ा के साथ मिलके दैट इज़ एक्सिस बैंक करेगा। बी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। इस तरीके से जो है आपके डिजिटल एक्सपीरियंस को एक नई ऊंचाइयों तक लेके जाना, डिजिटल इकोनॉमी को प्रमोट करना, ये इसका मेन उद्देश्य है। तो एक्सिस बैंक की बात करते हैं यहाँ पे। एक्सिस बैंक के जो हेडक्वार्टर हैं वो कौन कहाँ पे है? मुंबई महाराष्ट्र के अंदर है। और इसके सीईओ का नाम क्या है? Amitabh Chaudhry. Amitabh Chaudhry is the CEO of the Axis Bank. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा। A toll free government helpline for mental health Mann Samvad, Mann Samvad जो है लॉन्च किया गया कौन सी सरकार से, कौन सी राज्य सरकार ने लॉन्च किया मानसिक स्वास्थ्य के लिए, दैट इज़ मन संवाद। तो ये लॉन्च किया राजस्थान गवर्नमेंट ने। किसने? राजस्थान गवर्नमेंट ने लॉन्च किया। Very very important, clear. Rajasthan की अगर हम बात करते हैं तो राजस्थान की अगर हम बात करते हैं तो राजस्थान के जो सीएम हैं, राजस्थान के जो सीएम हैं दैट इज़ अशोक गहलोत, और इनके जो गवर्नर हैं उनका नाम है कलराज मिश्रा जी, कलराज मिश्रा। और कैपिटल राजस्थान की क्या है? जयपुर। कैपिटल है Jaipur, the pink city. Rajasthan आ, सरकार ने अभी हाल ही में लॉन्च किया था इंदिरा रसोई योजना। इंदिरा रसोई योजना भी लॉन्च करी थी और इसके अंदर जो है इसने बोला था कि कोई भी बंदा जो है भूखा पेट नहीं सोएगा। Pure for sure, pure for sure एक कैंपेन भी लॉन्च करी। किस चीज़ के लिए? मिल्क की प्योरिटी को मापने के लिए, डेयरी प्रोडक्ट्स को मापने, मतलब अच्छा, मतलब उसकी शुद्धता को मापने के लिए लॉन्च करी थी, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? राजस्थान बनेगा। तो मन संवाद जाने के आप अपना मेंटल हेल्थ बता सकते हैं, यहाँ पे बात कर सकते हैं, राजस्थान सरकार ने लॉन्च किया। According to the first ever joint still birth estimate released by the UNICEF, UNICEF ने एक डेटा रिलीज किया है W H O World Bank group के साथ मिलके। वो कह रहा है कि हर साल जो है, ये हर साल जो है बच्चे, एक बच्चा पैदा होता है सिक्सटीन सेकेंड में, तो आपके नए साल में जो है एवरी ईयर कितने बच्चे पैदा होते हैं इस तरीके से। तो ये जो बच्चे पैदा होते हैं दो मिलियन बच्चे पैदा होते हैं हर साल, दैट इज़ टू मिलियन. एक, एक बच्चा पैदा होता है सिक्सटीन सेकेंड में, वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। तो यहाँ पे यूनिसेफ की बात करते हैं। यूनिसेफ के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क के अंदर है। Henrietta H Fore, Henrietta H Fore इनके जो हैं दैट इज़ द हेड हैं। डब्ल्यू एच ओ के हेड हैं that is doctor Tedros, doctor Tedros. Headquarter कहाँ पे है इनके? जिनीवा स्विट्जरलैंड के अंदर है। वर्ल्ड बैंक के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? वॉशिंगटन में। डेविड मैलपास जो है यहाँ के uh, जो है प्रेसिडेंट है। कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए वर्ल्ड बैंक के जो चीफ इकोनॉमिस्ट हैं उनका क्या नाम है? वर्ल्ड बैंक के चीफ इकोनॉमिस्ट, मुख्य अर्थशास्त्री का क्या नाम है वर्ल्ड बैंक के? तो आंसर इसमें two million is the correct one.
कौन सी राज्य सरकार ने एक टाई अप किया है इंडियन पोस्ट के साथ ताकि 11,000 करोड़ रुपया 11,000 फार्मर्स को इनरोल किया जाएगा प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम के अंदर। 11,000 किसानों को प्रधानमंत्री किसान निधि योजना में नामांकित करने के लिए इंडिया पोस्ट के साथ समझौता साइन किया है। तो ये कौन सी राज्य सरकार ने किया है? तो ये किया है गोवा ने। किसने? गोवा ने किया है। Option A is the right answer. अब ये क्या है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, जिसके अंदर छः हज़ार रुपया जो है उस फार्मर को मिलेगा हर साल का, जो जिसके पास लैंड है, ठीक है, और फार्मर है वो, उसको छः हज़ार रुपया तीन इंस्टॉलमेंट में मिलेगा। हर इंस्टॉलमेंट में टू थाउजेंड रुपीज़ मिलेंगे और टू थाउजेंड रुपीज़ मिलेंगे for the financial support, agriculture support. Clear. Goa की बात करते हैं तो गोवा की कैपिटल है पणजी। गोवा की कैपिटल है पणजी। भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के जो है गवर्नर हैं। प्रमोद सावंत जो हैं यहाँ के सीएम हैं। क्लियर, याद रखिए, आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। गोवा के अंदर जो है आपके सलीम अली बर्ड सेंचुरी भी है। सलीम अली बर्ड सेंचुरी। सलीम अली कौन है? ये इनको हम बर्ड मैन ऑफ इंडिया भी कहते हैं, बर्ड मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। सलीम अली बर्ड सेंचुरी है गोवा के अंदर। सलीम अली नेशनल पार्क अगर पूछ लिया आपसे तो वो है आपका श्रीनगर जम्मू कश्मीर में है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। Next ambassador of India to Netherland. Netherland में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वो हैं that is Pradeep Kumar Rawat ji. Answer is D option. Netherland की बात करते हैं तो नीदरलैंड की कैपिटल है एम्स्टर्डम, करेंसी है यूरो। नीदरलैंड के अंदर एक हेडक्वार्टर है हेग, और ये किसके हेडक्वार्टर है? आईसीजे के, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के। और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में पंद्रह जजेस होते हैं, हर जज का नौ साल का कार्यकाल होता है। D option is the right one. World arthritis day. Arthritis day जो है हम कब सेलिब्रेट करते हैं? हर साल अक्टूबर बारह को सेलिब्रेट किया जाता है, बारह अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। और इस साल का जो थीम था that is time to work. Time to work. Arthritis क्या होता है? जैसे जॉइंट्स होते हैं, यहाँ की इन्फ्लामेशन को अर्थराइटिस कहते हैं। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। कौन सी स्टेट ने लॉन्च किया mobile water testing laboratory van? Mobile water testing laboratory van यानी कि जगह जगह पे जाएगी और पानी का टेस्टिंग करेगी कि उसमें कितने सॉल्ट जो हैं डिजॉल्व हैं, कितने सॉलिड डिजॉल्व हैं, कितने फ्लोराइड, नाइट्रेट, आयरन, एल्कलाइन, ये सब चीज़ें। और ये जो मिशन है एक्चुअली जो हमारा जल जीवन मिशन है उसके अंडर है, जल जीवन मिशन के अंडर है, जल जीवन मिशन के अंदर है। और ये मिशन जल जीवन मिशन क्या है कि जहाँ तक हम टैप टैप वाटर जो होता है जो हमारी घरों में आता है वो गांव तक भी पहुंचा देंगे 2024 तक।
2024 तक हमने घर घर पहुंचाना है पानी, तो इसके ये प्रोजेक्ट है। तो मोबाइल वाटर टेस्टिंग जो है वो किसने किया? हरियाणा सरकार ने किया। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। हरियाणा के जो सीएम हैं मनोहर लाल खट्टर जी हैं। सत्यदेव नारायण आर्य जो हैं यहाँ के गवर्नर हैं। हरियाणा जो है फोर्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स को इनॉग्रेट करेगा। Fourth Khelo India youth game, very very important. Answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा, Haryana is the correct one. किन्हें जो है चेयरमैन और डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है वेस्टर्न कोल्डफील्ड लिमिटेड का। वेस्टर्न कोल्डफील्ड लिमिटेड का जो है आपको पश्चिम कोलफील्ड लिमिटेड का मैनेजिंग डायरेक्टर चेयरमैन किसे अपॉइंट किया गया है इनमें से, तो वो उनका नाम है that is Manoj Kumar. Answer इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा, Manoj Kumar is the correct answer. अभी आपको एक इसके लिए एक अलग से पता होना चाहिए, Coal India Limited. Coal India Limited के है जब बना था 1975 में, और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? कोलकाता, वेस्ट बंगाल के अंदर हेडक्वार्टर हैं। कोल इंडिया लिमिटेड के जो आपके चेयरमैन हैं उनका नाम क्या है? प्रमोद अग्रवाल। प्रमोद अग्रवाल उनका नाम है। बहुत सारी हमारी जो है कोल्डफील्ड माइंस हैं, जैसे झरिया माइंस, धनबाद, धनबाद, बोकारो। तो these mines are in the Jharkhand, these mines are in Jharkhand. Raniganj coalfield भी पूछा जाता है आपसे, रानीगंज कोल्ड फील्ड ये आपका है वेस्ट बंगाल में। कोरबा, कोरबा पूछा जाता है, Korba is in the Chhattisgarh, Chhattisgarh ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट फैक्टर है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। कामुदी मुंशी जिनका हाल ही में देहांत हुआ है, इन्हें नाइटिंगेल ऑफ नाइटिंगेल कहा जाता था। आ, भारत नॉट भारत स्टेट को, कोकिला बोला जाता, कौन सी स्टेट की कोकिला बोला जाता था? कौमुदी मुंशी जी को। तो ये बोला जाता था गुजरात की, गुजरात सरकार के अंदर बोला जाता था, गुजरात के अंदर बोला जाता था कौमुदी मुंशी को the nightingale of Gujarat. Answer is A option. Gujarat की बात करते हैं, गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर। आचार्य देवव्रत यहाँ के गवर्नर हैं, विजय रूपानी यहाँ के सीएम हैं। और बहुत सारे नेशनल पार्क्स हैं यहाँ पे, जैसे वंसदा नेशनल पार्क है, black buck black buck wildlife sanctuary national park है, गिर फॉरेस्ट नेशनल पार्क है जो एशियाटिक लायंस के लिए बड़ा फेमस है, मैरीन नेशनल पार्क है गल्फ ऑफ कच्छ में, marine national park, marine national park, ठीक है, याद रखिए। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। राष्ट्रपति president of Walt Disney Company APAC and chairman Star and Disney India, जो अभी जो है हाल ही में अपने पद से हटे हैं, उनका क्या नाम है? एशिया पैसिफिक व्यवसाय के अध्यक्ष और स्टार एंड डिज्नी इंडिया के चेयरमैन पद से अभी इन्होंने अपना रेजिग्नेशन दिया है, तो वो हैं Uday Shankar. Answer is D option, Uday Shankar is the correct answer. अब डिज्नी की अगर हम बात करते हैं, वॉल्ट डिज्नी की बात करते हैं, तो इसके जो एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है वो कौन है? Bob Iger. Bob Iger is the chairman. And एक है बॉब चापेक, ये कौन है? ये सीईओ हैं। और ये कहाँ की कंपनी है जी? ये Walt Disney, that is the California based company है, California. Answer is D option.
वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे 2020 और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड डे 2020 का जो है थीम क्या था? तो इसका जो थीम था, ये वर्ल्ड स्टैंडर्ड डे हम इसलिए सेलिब्रेट करते हैं लड़के और लड़कियों के वर्क कल्चर को प्रमोट करने के लिए। और जो ये हम दिन सेलिब्रेट किया जाता है, ये अनाउंस किसने किया था? इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन ने, International Organisation for Standardisation, International Telecommunication Union, इन्होंने ये किया था, ठीक है। और इसका जो थीम है that is the protecting the planet, protecting the planet with standards, protecting the planet with standard. देखिए जी, ये है आपका theme, protecting the planet with standards. Answer इसमें क्या बनेगा आपका? डी ऑप्शन बनेगा। D option is the correct one. कौन सी स्टेट और यूटी गवर्नमेंट, यूटी ने बोला है कि वो रोड टैक्स को एग्जेम्प्ट करेंगे अगर कोई बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल है या बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल है, बैटरी से चलता है, उसकी इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी के अंदर, कौन सी राज्य सरकार की इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी के अंदर जो है बैटरी वाले जो जो गाड़ियां होंगी उसको एग्जेम्प्ट किया जाएगा, रोड टैक्स उसके ऊपर नहीं लगेगा, तो वो है दिल्ली सरकार। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, दिल्ली सरकार। दिल्ली के सीएम कौन है? जो है अरविंद केजरीवाल हैं। अनिल बाइजाल जो है यहाँ के गवर्नर हैं। दिल्ली ने हाल ही में एक कैंपेन लॉन्च करी थी, healthy body healthy mind. Healthy body healthy mind एक कैंपेन लॉन्च करी थी जिसमें कोरोना वायरस पेंडेमिक से जो घर पे बच्चे बैठे हुए थे उनको जो है मतलब आई मीन टू से उनका ब्रेन जल्दी से जल्दी चलाने के लिए, हेल्थी रखने के लिए। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। वर्ल्ड पोलियो डे 2020 जो है हमने कब ऑब्जर्व किया? तो ये ऑब्जर्व किया 24 अक्टूबर को। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा। और इस साल का जो थीम था, a win against a win against polio is a win against is a win for global health. A win against polio is a win for global health. This is the this was the theme. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा। और ये इसीलिए बनाया जाता है, जॉन सॉक जो है इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है, जिन्होंने जो है पोलियो वैक्सीन बनाई थी, और पोलियो वैक्सीन को आप सॉक वैक्सीन भी कह देते हैं, सॉक वैक्सीन भी कह देते हैं। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। कौन सी कंट्री के कैबिनेट ने एक ड्राफ्ट जो है लॉ को ड्राफ्ट किया है कि अगर किसी पर्सन ने कोई रेप करता है तो उसको डेथ पेनल्टी दी जाएगी, उम्र कैद से बढ़ाकर मृत्युदंड बनाने की जो है मंजूरी दी है कौन सी सरकार ने, कौन सी कंट्री ने? That is Bangladesh. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा। बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका, करेंसी है टका, ठीक है। और बांग्लादेश के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है अब्दुल हामिद, प्राइम मिनिस्टर का नाम है शेख हसीना जी, ठीक है, याद रखिए। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। बांग्लादेश ने अभी जो है हमें एक्सपोर्ट करने के लिए स्पेशल परमिशन दी थी hilsa, hilsa fish, hilsa fish India export करने की जो है स्पेशल परमिशन दी थी। Food and agriculture organisation Asia Asia Pacific regional conference होने वाली है और इसको होस्ट कौन करेगा? अगेन बांग्लादेश होस्ट करेगा। आंसर इसमें B option is the right one.
हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के नए चेयरमैन इनमें से कौन अपॉइंट किए गए हैं? That is Alok Verma. Alok Verma is the correct answer. UPSC की अगर मैं बात करता हूं तो यूपीएससी के जो चेयरपर्सन अपॉइंट किए गए हैं वो हैं अभी प्रदीप कुमार जोशी। प्रदीप कुमार जोशी हैं। ये आपके सेंट्रल लेवल पे हैं, ये स्टेट लेवल पे हैं, मतलब अलग अलग स्टेट्स के अलग अलग होते हैं। तो Alok Verma Haryana public service commission के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। British high commissioner for a day जाने के कौन सी भारतीय जो है ब्रिटिश हाई कमिश्नर एक दिन के लिए बनी थी, तो इनका नाम क्या है? चैतन्य वेंकटेश्वरन। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। और ये जो हैं ये कहाँ से हैं? न्यू दिल्ली से हैं, न्यू दिल्ली से हैं। और ये एक्चुअली एक प्रोग्राम है जिसके अंदर जो है आप 18 से लेकर 23 साल के बच्चे के अंदर जो है कंपटीशन करवाते हैं और उसको वर्ल्ड लेवल के ऊपर रिप्रेजेंट करते हैं ताकि उसका मोराल जो है बूस्ट किया जाए। और ये इसीलिए सेलिब्रेट किया जाता है international day of girl child की याद में, international day of girl child day जो आपका 11 अक्टूबर को होता है, तो उसमें ये आपका दिन मनाया जाता है। और उसमें हम एक लड़की को 18 से लेकर 23 साल की लड़की होगी उसको जो है हम हाई कमिश्नर अपॉइंट करते हैं। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। वैसे अगर पूछा जाए कि यूके के अंदर आपके जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो कौन है, हाई कमिश्नर कौन है, तो उनका नाम है गायत्री कुमार। गायत्री कुमार, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। Answer is A option. Lee Kun Hee जिनका हाल ही में देहांत हुआ है, ये किस कंपनी, इलेक्ट्रॉनिक कंपनी के चेयरपर्सन थे? तो ये थे सैमसंग के। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। और सैमसंग जो है आपकी एक साउथ कोरियन कंपनी है, साउथ कोरिया की कंपनी है। साउथ कोरिया की कैपिटल है सियोल, ठीक है। और उसके बाद इनकी करेंसी है South Korean won, South Korean won. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा। कौन सी कंट्री ने रीडिज़ाइन किया है पासपोर्ट का और ये चाइना से डिफ्रेंशिएट करने के लिए कौन सी कंपनी, कौन सी कंट्री ने जो है आपका पासपोर्ट लॉन्च किया है? तो दैट इज़ द ताइवान. ताइवान ने नया अपना एक पासपोर्ट बनाया है, ठीक है। और पासपोर्ट में ताइवान जो है इन्होंने इंग्लिश में लिखा गया है और उसको प्रोमिनेंट करके किया गया है, थोड़ा सा बोल्ड बोल्ड वर्ड्स में डाला गया है। Taiwan is the correct answer. Taiwan की जो कैपिटल है that is Taipei, capital is Taipei और currency is new Taiwan dollar, new Taiwan dollar, clear. और इसके जो प्रेसिडेंट हैं that is Tsai Ing Wen, Tsai Ing Wen is the president of Taiwan, clear. अभी हाल ही में जो है हमारे ताइवान के जो एम्वॉय अपॉइंट किए गए थे इंडिया से इंडिया से गए हैं, यानी कि एम्वॉय मतलब दूत जिसे आप कहते हैं, तो उनका नाम है गोरंगा लाल दास, गोरंगा लाल दास, ठीक है, ये याद रखिए गोरंगा लाल दास। आंसर इसमें डी ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बन जाएगा।
धर्म चक्र परिवर्तन डे जो है ये किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है? क्योंकि वो लीडर जो है बुद्ध धर्म में कन्वर्ट हुआ था। हैप्पी धर्म चक्र परिवर्तन डे, और ये परिवर्तन हुए थे 14 अक्टूबर 1956 के अंदर, ठीक है। और ये पर्सन कौन थे? Doctor Bhimrao Ambedkar ji. Doctor Bhimrao Ambedkar ji is the correct answer, clear. और 14 अक्टूबर 1956 को ये जो है कन्वर्ट हुए थे बुद्धिज्म धर्म के अंदर, नागपुर के अंदर। नागपुर में एक्चुअली जगह है that is दीक्षा भूमि, दीक्षा भूमि नागपुर के अंदर, महाराष्ट्र स्टेट में, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है। और हाल ही में जो है भीमराव अंबेडकर के न्यूज़पेपर था एक मूक नायक, उनके हंड्रेड ईयर्स कंप्लीट हुए थे। और जो है भीमराव अंबेडकर जयंती हम 14 अप्रैल को सेलिब्रेट करते हैं। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऑटोबायोग्राफी टाइटल देह वेचवा करानी, देह विचवा करनी जो है ऑटोबायोग्राफी रिलीज करी है। ये ऑटोबायोग्राफी जो है किसने लिखी है, किसकी ऑटोबायोग्राफी है ये? That is Bala Saheb Vikhe Patil. Answer इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा, Bala Saheb Vikhe Patil. Very very important, clear. और इसके अंदर जो है गर्ल चाइल्ड को प्रमोट, गर्ल चाइल्ड को एम्पावर करने की यहाँ पे बात करी गई है। Very very important, clear. Answer is B option. हमारे इंडिया की next ambassador to the Republic of San Marino, Bharat के अगले राजदूत सैन मैरिनो को कौन अपॉइंट किए गए हैं? उनका नाम है doctor Neena Malhotra. Doctor Neena Malhotra is the correct answer, clear. अभी बात करते हैं सैन मैरिनो की। सैन मैरिनो की कैपिटल क्या है? अगेन सैन मैरिनो ही है। और इनकी करेंसी क्या है? यूरो। करेंसी क्या है? यूरो। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। सी आर आई इंडेक्स 2020 जो ऑक्सफैम ने रिलीज किया है उसमें इंडिया का रैंक क्या है? अब what is C R I index? Commitment to reducing inequalities, मतलब क्या हो गया? जाने के जो आपके देश के अंदर इनक्वालिटीज यानी कि ऊंच नीच की बात होती है उसको कम करने के लिए इंडिया का रैंक जो है वो क्या है? ऑक्सफैम ने अभी रिलीज किया था, तो इंडिया का रैंक है वन ट्वेंटी नाइन, एक सौ उनतीसवां रैंक है, क्लियर। और इस रैंक के अंदर टॉप किसने किया है? नॉर्वे ने, यानी कि वहाँ पे इनइक्वालिटी सबसे ज़्यादा कम है। और सबसे लास्ट रैंक किसका आया है? साउथ सूडान का 158, साउथ सूडान का 158, यानी कि साउथ सूडान के अंदर बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटीज़ बहुत सारी हैं, ठीक है। और आंसर इसमें क्या बनेगा? A option is the right one. Fifty ninth raising day of Indo Tibetan border police was observed on which date? Bharat Tibet Seema police का फिफ्टी नाइन्थ स्थापना दिवस जो है किस तारीख को मनाया गया? तो ये मनाया गया 24 अक्टूबर को। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, 24 अक्टूबर। ये इंडो तिब्बतन जो बॉर्डर पुलिस फोर्स है ये बनाई कब गई थी? 1962 में, क्योंकि चाइनीज़ एग्रेशन देखने को आपको मिला था। और ये जो है आपकी एक फोर्स है, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स के अंदर आती है। और इसके जो डायरेक्टर जनरल है इंडो तिब्बतन बॉर्डर फोर्स के, उनका नाम है सुरजीत सिंह देसवाल। सुरजीत सिंह देसवाल। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। 24 अक्टूबर को ही हमारा यूएन डे भी सेलिब्रेट किया जाता है, यूनाइटेड नेशन डे, संयुक्त राष्ट्र दिवस।
न्यू शेफर्ड रॉक सिस्टम जो बिल्ड बनाया गया ब्लू ओरिजिन द्वारा, ये जो है ये किसके नाम पे बनाया गया? न्यू शेफर्ड ब्लू ओरिजिन दो है जो एक रॉकेट सिस्टम है, ये किसके नाम पे बनाया गया? तो इनका नाम है एलन शेफर्ड। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप, बी ऑप्शन बनेगा। एलन शेफर्ड के नाम पे ये बना, बनाया गया और आंसर इसमें B option is the correct answer. यहाँ पे ब्लू वर्ड लिखा हुआ है तो मेरे दिमाग में एकदम से एक, एक चीज़ आई कि जो आठ इंडियन बीचेस हैं, आठ इंडियन बीचेस को जो है blue flag blue flag international eco label का जो है टैग मिला है। और इंटरनेशनल कोस्टल डे आपको मैं बता देता हूँ, international coastal day for clean up, international coastal day for clean up जो है सेलिब्रेट किया जाता है उन्नीस सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। आंसर इसमें B option is the right one. Doctor Jayant Madhav जो है इनका हाल ही में देहांत हुआ, ये कौन से डॉक्टर थे, किस चीज़ के मतलब किस चीज़ के जो है ये आपके फील्ड से बिलोंग करते थे? तो ये जो है इकोनॉमिक्स थे, अर्थशास्त्री थे। आंसर इसमें क्या बनेगा? B option is the correct answer, economics. Shobha Naidu, इनका हाल ही में देहांत हो गया है, ये किस क्लासिकल डांस में जो है माहिर थी? शोभा नायडू, तो ये कुचिपुड़ी के अंदर जो है बड़ा इनका नाम था। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। भारतनाट्यम तमिलनाडु का डांस फॉर्म है, कथकली जो है केरल का डांस फॉर्म है, उड़ीसी आपका उड़ीसा का डांस फॉर्म है, कुचिपुड़ी आपका आंध्रा का डांस फॉर्म है। आंसर इसमें D option is the right one. Outstanding young person of the world 2020 award जो है नॉन प्रॉफिट एनजीओ द्वारा किस पर्सन को दिया गया है? इनका नाम क्या है? डॉक्टर जैजनी वर्गीज। डॉक्टर जैजनी वर्गीज को जो है ये दिया गया है और ये प्लास्टिक सर्जन है। ये इंडियन ओरिजिन, इंडियन ओरिजिन जो है यूके बेस्ड आपकी प्लास्टिक सर्जन है, प्लास्टिक सर्जन। मेडिकल इनोवेशंस के लिए इनको जो है अवार्ड दिया गया और आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। किने किस स्टेट ने जो है Sujal drink for tap mission, from tap mission, Sujal Pey mission से नल लॉन्च किया, कौन सी सरकार ने? तो ये किया आपका उड़ीसा सरकार ने। इसके अंदर जो है हम टैप वाटर की जो है प्रॉपर तरीके से जो है 24 घंटे आप सप्लाई करवाएंगे किसको? अर्बन स्टेट्स के अंदर, अर्बन एरियाज के अंदर 24 घंटे आप पानी की सप्लाई करवाएंगे Sujal drink from tap mission. और ये मिशन जो है अर्बन एरियाज में कब तक कंप्लीट हो जाएगा? 2022 तक, 2020 तक, टू तक जो है सारा पैसा, सारा पानी जो है हर गांव में, हर हर शहरी इलाके में पहुंच जाएगा 24 घंटे में, ठीक है। और अगर ये इंप्लीमेंट हो जाती है, प्रॉपर तरीके से एग्जीक्यूट हो जाती है, तो उड़ीसा पहली स्टेट बनेगी जो पूरे के पूरे एरियाज में क्वालिटी वाटर पहुंचा रही है डायरेक्ट कंजम्पशन के लिए। क्लियर। उड़ीसा की बात करते हैं तो उड़ीसा के जो सीएम है उनका नाम क्या है? नवीन पटनायक जी। कैपिटल है भुवनेश्वर, गणेशी लाल यहाँ के गवर्नर हैं। आंसर इसमें B option is the right one.
वर्ल्ड स्नो लिपर्ड डे जो हम सेलिब्रेट करते हैं 23 अक्टूबर को करते हैं। पहला स्नो लिपर्ड डे हमने कब सेलिब्रेट किया था? तो पहला स्नो लिपर्ड डे सेलिब्रेट किया था 2014 के अंदर। स्नो लिपर्ड के लिए आपको हेमिज नेशनल पार्क आपको याद रखना है, हेमिज नेशनल पार्क, और Hemis national park is in the Ladakh, जो फेमस है आपका, that is the for the snow leopard. Answer is C option. Export import bank जो है एक्सटेंड किया है line of credit for USD 400 million dollar किस कंट्री के लिए? एग्जिम बैंक ने एक्सटेंड किया है लाइन ऑफ क्रेडिट, तो ये प्रोवाइड किया गया है मालदीव्स को। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, सी ऑप्शन। एग्जिम बैंक की बात करते हैं तो एग्जिम बैंक के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? महाराष्ट्र के अंदर है। 1982 के अंदर ये ऑर्गेनाइजेशन बना था, बैंक बना था। डेविड रेस्क्यूना, डेविड रेस्क्यूना, ठीक है, यहाँ के जो है मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। मालदीव्स की बात करें, capital is Male, currency is Maldivian rufiyaa. Clear याद रखिए, आंसर इसमें C option is the right answer, Maldives is the right one. Fall again rise again ये पुस्तक जो है किसके द्वारा लिखी गई है? फॉल अगेन राइज अगेन जो पुस्तक है ये लिखी गई है संदीप अग्रवाल जी द्वारा। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, संदीप अग्रवाल जी द्वारा ये बुक लिखी गई है। वर्ल्ड स्टूडेंट डे हम ऑब्जर्व करते हैं 15 अक्टूबर को, किस बर, किस राष्ट्रपति की बर्थ एनिवर्सरी में, जिन्हें आप कहते हैं missile of man of India, विश्व शास्त्र छात्र दिवस, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी की बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर हम ये सेलिब्रेट करते हैं। और इस बार जो है एटी नाइन्थ बर्थ एनिवर्सरी हमने सेलिब्रेट करी थी। और 2010 के अंदर जो है यूएन ने इसको जो है इस डे को जो है टैग दिया था विश्व शास्त्र दिवस, विश्व छात्र दिवस, वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे। क्लियर। और डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी का जन्म जो हुआ है 15 अक्टूबर 1931 में, that is called Dhanushkodi, Dhanushkodi Rameswaram Tamil Nadu के अंदर हुआ था। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। अल्टीमेट गोल बुक के ऑथर कौन है? वो हैं विक्रम सूद। अल्टीमेट गोल के ऑथर कौन है? Vikram Sood. Answer is D. Kerala government ने एक लॉन्च किया है वाटर टैक्सी सर्विस, ताकि जो है स्टेट के अंदर वाटर ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के थ्रू और कौन से राज्य, कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर वाटर ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने वाटर टैक्सी सर्विस लॉन्च करी है, तो उसका नाम है it's Alappuzha. Alappuzha is the correct answer. Answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा। केरल गवर्नमेंट की बात करते हैं तो capital is Thiruvananthapuram, governor is Arif Mohammad Khan, Arif Mohammad Khan, और chief minister is Pinarayi Vijayan ji, Pinarayi Vijayan. तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, Alappuzha is the correct one. Saad al Hariri जो है ये दोबारा से रीअपॉइंट किए गए प्राइम मिनिस्टर कौन से देश के? साद अल हरीरी जो हैं अपॉइंट किए गए लेबनान के, आपके लेबनान के प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किए गए। लेबनान की कैपिटल क्या है? बैरूत, और करेंसी है लेबनीन, लेबनीज पाउंड। क्लियर, आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा।
सोरोनबाई जिन बेकेव जो है रिजाइन कर गए हैं, राष्ट्रपति की पोस्ट से, तो ये कौन से देश के राष्ट्रपति से इन्होंने जो है अपनी पोस्ट को हटा लिया है? That is the Kyrgyzstan. Kyrgyzstan के ये राष्ट्रपति थे, अपना सीट से हट गए हैं ये। किर्गिस्तान की कैपिटल की बात करें तो विशेक जो है, विश्केक, विश्केक जो है इनकी कैपिटल का नाम है और किर्गिस्तान सोम जो है इनकी करेंसी का नाम है। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। International stuttering awareness day I S A D 2020 जो है हमने कब सेलिब्रेट किया? हकलाहट, जब हम वर्ड्स बोलते हैं तो हकलाहट हम कई बार मानते हैं कि हमारे आवाज़ होती है तो हकलाहट सी पैदा होती है, तो ये दिन सेलिब्रेट किया गया एक एक अक्टूबर से लेके 22 अक्टूबर तक। क्लियर? तो इसका जो थीम था that is journey of words resilience and bouncing back, the journey of words resilience and bouncing back. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा। International stuttering awareness day, very very important. आवाज जो है कौन सी स्टेट ने लॉन्च किया? Action against women related crime and awareness for justice campaign. तो ये आवाज जो है ये कैंपेन लॉन्च करी गई है, तो ये राजस्थान सरकार ने करी है, राजस्थान सरकार ने। और इसके अंदर जो है विमेन के जो राइट्स हैं उनको प्रॉपर तरीके से जस्टिस प्रोवाइड करने के लिए, उनको एजुकेट करने के लिए, उनके अगेंस्ट क्राइम जो है वो उसको कम करने के लिए बात करी है। राजस्थान के जो है आपके सीएम कौन है? अशोक गहलोत जी हैं, Ashok Gehlot, and capital is Jaipur and governor is Kalraj Mishra ji. और अभी मैंने आपको बताया था इंदिरा रसोई योजना जो है इन्होंने लॉन्च करी है, इसके अंदर जो है हंड्रेड रुपी रुपी हंड्रेड करोड़ जो है आपका हर साल खर्च किया जाएगा ताकि कोई पर्सन जो है भूखा पेट ना सोए। राजस्थान के अंदर बहुत सारे आपके टाइगर रिजर्व हैं, जैसे कि Sariska tiger reserve, Ranthambore national park भी है, Mukundra hills, Mukundra hills national park है, डेजर्ट नेशनल पार्क है, Mount Abu wild life sanctuary है। तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। Next high commissioner of India to Solomon Island किसे अपॉइंट किया गया है? नए अगले उच्चायुक्त किसे अपॉइंट किया गया है सोलोमन द्वीप के? तो उनका नाम है सुशील कुमार सिंघल। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा। सुशील कुमार सिंघल को अपॉइंट किया गया है अगले हाई कमिश्नर सोलोमन आइलैंड के। B option is the correct one, that is Sushil Kumar Singhal. Indian army और पुलिस, राज्य पुलिस ने एक ऑर्गेनाइज करी एंटी टेरर एक्सरसाइज सुरक्षा कवच। सुरक्षा कवच जो है इंडियन आर्मी और कौन सी राज्य सरकार ने करी? तो ये करी महाराष्ट्र ने। आंसर इज डी ऑप्शन, सुरक्षा कवच। और ये कहाँ पे करी? That is it's it's Lullanagar, Pune के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर। क्लियर? और ये अगेन आपका मतलब किस चीज़ के लिए करी गई? ताकि वहाँ पे जो है टेररिस्ट एक्टिविटी अगर होती है तो उसको हम टैकल टैकल कर सकें। महाराष्ट्र की अगर मैं बात करता हूँ तो महाराष्ट्र के जो गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी जी, कैपिटल इज मुंबई, उद्धव ठाकरे जी यहाँ के जो है सीएम है। यहाँ पे बहुत सारे नेशनल पार्क हैं, नावेगांव नेशनल पार्क देखने को आपको मिलता है, संजय गांधी नेशनल पार्क देखने को मिलेगा, चंदोली नेशनल पार्क है, Gugamal, Gugamal national park, Tadoba national park. Tadoba बहुत बार पेपर में पूछा जाता है, तो याद रखिए आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, Maharashtra. Scientists of which country have discovered a potential new organ in the human throat while carrying out the research on the prostate cancer? Prostate cancer को डिस्कस करने, मतलब सर्च कर रहे थे इन्होंने, करते करते एक जो है गले के अंदर जो है एक नई ग्लैंड, एक नई ग्रंथि ढूंढ ली और नए अंग का नाम क्या है? That is tubarial salivary gland. क्या ढूंढी? Tubarial salivary gland. तो कोई किस देश के साइंटिस्ट ने ढूंढी? नीदरलैंड के साइंटिस्ट ने। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। नीदरलैंड की कैपिटल इज एम्स्टर्डम, करेंसी यूरो। और नीदरलैंड के एक, एक जगह है हेग, जो कि इसके हेडक्वार्टर है आईसीजे के, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के। Answer is C option. COO Bharat Pay के किन्हें अपॉइंट किया गया है? चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर जो है किसे मुख्य परिचालन अधिकारी के रूप में भारत पे के किस पर्सन को अपॉइंट किया गया है? उनका नाम है ध्रुव बहल। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, ध्रुव बहल। और इसके अंदर दो है, दो आपकी एडिशनल फीचर्स भी लॉन्च किए गए हैं, that is पैसा बोलेगा, पैसा बोलेगा और आपका भारत पे बैलेंस, भारत पे बैलेंस, ठीक है। तो ये जो है आपके ये पॉइंट दो आपकी स्कीम्स भी लॉन्च करी गई। आंसर इसमें Dhruv Bahl is the correct answer. World iodine deficiency day 2020 जो है ऑब्जर्व कब किया गया? वर्ल्ड आयोडीन डेफिशिएंसी डे 21 अक्टूबर को। आंसर इसमें ए ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा 21 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया गया। आयोडीन की अगर आप डेफिशिएंसी करते हैं तो आपको जो है आयोडीन मतलब थायरोक्सिन की आपकी प्रॉब्लम के लिए, थायरोक्सिन की रेगुलेशन के लिए चाहिए होता है। थायरोक्सिन अगर ख़राब हुआ तो थायराइड के ग्लैंड के अंदर जो है ग्वाइटर, घेंघा रोग भी वहाँ पे पैदा हो सकता है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, 21 अक्टूबर। नेशनल सिक्योरिटी गार्ड ने अभी थर्टी सिक्स्थ रेजिंग डे सेलिब्रेट किया। इस दिन हम एनएसजी को, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड को और क्या कहते हैं? That is called black cats कहा जाता है। आंसर इसमें black cats is the correct answer. National security guard के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे हैं? न्यू दिल्ली के अंदर हैं। और इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं उनका नाम क्या है? अनूप कुमार सिंह, अनूप कुमार सिंह, क्लियर। और इनका मोटो क्या है? दैट इज सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा, सर्वत्र सर्व, सर्वोत्तम सुरक्षा। 1984 में जो जो है ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी। आंसर इसमें black cat is the correct answer. मेरी प्रारंभिक कहानियां जो है इस बुक के ऑथर कौन है? मेरी प्रारंभिक कहानियां पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये हमारे एजुकेशन मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक हैं। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए रमेश पोखरियाल निशंक जो है इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कहाँ से है, ये कहाँ से जो है अपॉइंट किए गए हैं एज ए एमपी, सांसद कहाँ से हैं? आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा।
वर्ल्ड फूड डे 2020 जो है ऑब्जर्व कब किया गया? वर्ल्ड फूड डे 2020 अक्टूबर 16 को ऑब्जर्व किया गया, 16 अक्टूबर को। आंसर इसमें डैट इज आपका डी ऑप्शन बनेगा। और इसका थीम क्या था? Grow nourish sustain together, our action for our future. Grow grow nourish sustain and together, our action for our future, ये आपका थीम था। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की अगर हम बात करते हैं, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, इसको हाल ही में जो है आपका नोबेल पीस प्राइज भी मिला था, ध्यान रखिए इंपॉर्टेंट है। और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे है? रोम इटली के अंदर हैं। डेविड डेविड बीएसले डेविड बीएसले जो है इनके हेड हैं, डेविड बीएसले इसके हेड हैं। 19 दिसंबर 1961 को ये बना था। अब बात करते हैं आपके जो है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की। इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? रोम इटली के अंदर हैं। सेम फूड के लिए रोम में ही होंगे, ठीक है, याद रखना। 16 अक्टूबर 1945 को ये ऑर्गेनाइजेशन बनी थी। आंसर इसमें D option is the correct one. Chhattisgarh ने कोविड 19 के लिए एक कोविड 19 के अवेयरनेस फैलाने के लिए दुर्ग डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक नया मैस्केट लॉन्च किया है, ठीक है। दुर्ग जिले के अंदर एक नया कोविड 19 के बारे में शुभंकर लॉन्च किया है। इनका नाम क्या है? इनका नाम है Nanni Durga. Nanni Durga is the correct answer. Answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा, Nanni Durga is the correct answer, very very important, clear. Nanni Durga, answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इट्स अकिथम अचूतम अकितन अच्युतन है, दैट इज आपका नंबूथिरी जो है, इनका हाल ही में देहांत हो गया है। ये कौन थे? ये एक मलयालम पोइट थे, मलयालम कवि थे। आंसर इसमें A option is the correct one. As per the study by the Lancet Journal, the life expectancy in the India increases from 59 years to dash in 2019. पहले हमारी लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितनी होती थी? 60 साल के करीब। अब इन्होंने जो बोला है 70.8 इयर्स हो गई है, 70.8 इयर्स हो गई है। Answer is A option. कौन सी राज्य सरकार और केंद्र सरकार ने जो कौन सी राज्य सरकार ने और केंद्र शासित प्रदेश ने लॉन्च किया कैंपेन रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ? रेड लाइट जैसी ऑन होगी गाड़ी ऑफ करेंगे ताकि आपका एयर पोल्यूशन वहां पे कम हो जाए। तो ये दिल्ली सरकार ने किया है, दिल्ली की केंद्र शासित प्रदेश ने किया है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, क्लियर। और दिल्ली के जो सीएम है वो है जो अरविंद केजरीवाल, अनिल बाइजाल जहां के क्या हैं, गवर्नर हैं। और यहाँ पे असोला भट्टी, असोला भट्टी जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को आपको मिलती है। दिल्ली सरकार ने अभी डेंगू के लिए अवेयरनेस फैलाने के लिए, ठीक है, दस हफ्ते दस बजे कैंपेन, दस हफ्ते दस बजे दस दिन ये कैंपेन लॉन्च करी थी, जिसके जिस जो डेंगू को बचाने के लिए, मतलब डेंगू को प्रभाव कम करने के लिए बात करी थी, डेंगू को ज़्यादा फैलाने के से बचने के लिए। तो दिल्ली सरकार is the correct answer.
इंडिया का फर्स्ट ड्रैगन फ्लाई फॉसिल जो ढाई मिलियन ईयर पहले हमें मिला है, कौन सी राज्य सरकार से मिला है? फर्स्ट ड्रैगन फ्लाई फॉसिल, तो ये मिला है हमें झारखंड से। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा, झारखंड। झारखंड की कैपिटल है Ranchi. Draupadi Murmu is the Draupadi Murmu is the governor, Hemant Soren is the CM. और यहाँ पे Palamu Palamu tiger reserve, Hazaribagh wild life sanctuary, Koderma wild life sanctuary, clear, Udhwa lake wild life sanctuary, Parasnath wild life sanctuary देखने को आपको मिलती है। डालमा भी लिख लो, डालमा भी लिख लेना, Dalma wild life sanctuary. Answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा। किशोर भीमिनी, ठीक है, किशोर भीमानी जो है इनका हाल ही में देहांत हो गया है और एक कमेंटेटर जर्नलिस्ट थे, कौन सी स्पोर्ट से बिलोंग करते थे? तो ये क्रिकेट से बिलोंग करते थे। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। तो क्रिकेट से मेरे दिमाग में दो चीज़ें आती हैं, आईसीसी, आईसीसी के जो सीईओ हैं उनका नाम है मनोज आ, मनु साहनी, मनु साहनी। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दुबई के अंदर है, यूएई के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। 1999 के अंदर ये बना था। इमरान ख्वाजा जो हैं इसके इंटरिम चेयरपर्सन हैं। बीसीसीआई की अगर हम बात करते हैं तो बीसीसीआई के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है सौरव गांगुली, सेक्रेटरी का नाम है जय शाह और हेडक्वार्टर है मुंबई। क्लियर, आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, right answer, cricket is the correct one. Pablo Zabaleta, Pablo Zabaleta जो आपने जो है फुटबॉल से बिलोंग करते हैं, इन्होंने हाल ही में रिटायरमेंट ली है। ये कौन से देश के जो है फुटबॉलर थे? तो ये थे अर्जेंटीना के। पैब्लो ज़बलेटा, आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, पैब्लो जलबेटा, पैब्लो ज़ेबलेटा, ठीक है, आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। तो अर्जेंटीना की बात करते हैं तो अर्जेंटीना की कैपिटल क्या है? ब्यूनोस एरिस, और इनके जो प्रेसिडेंट का नाम है एल्बर्टो फर्नांडिस। क्लियर, और करेंसी है Argentina peso, Argentina peso. Answer इसमें B option is the correct one. Central government ने अभी इलेक्शन कैंपेन एक्सपेंडिचर बढ़ाने की बात करी है, कितने परसेंट, ताकि जो है हम, क्योंकि अभी जो है कोविड नाइन्टीन का इतना प्रहार चल रहा है तो आप इलेक्शन कैंपेन तो करेंगे ताकि प्रॉपर तरीके से मास्क यूज़ कर सकें, सैनिटाइज यूज़ कर सकें और जो है लोगों को भीड़ में भी बचा सकें। तो कैंपेन लॉन्च करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने कितना परसेंट आपका जो है एक्सपेंडिचर बढ़ा दिया है? दस परसेंट आपका एक्सपेंडिचर बढ़ा दिया गया है। हमारे इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया कौन है? इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया है सुनील अरोड़ा, सुनील अरोड़ा, ठीक है, याद रखिए। आंसर इसमें ए ऑप्शन, डी ऑप्शन बनेगा, दस परसेंट। बैटल ऑफ बिलोंगिंग, ये बुक है जी, बैटल ऑफ बिलोंगिंग बुक है, इसके ऑथर कौन है, लेखक कौन है? That is Shashi Tharoor. Answer इसमें क्या बनेगा? शशि थरूर। चेतन भगत लिखा हुआ है, चेतन भगत ने जो है अभी एक बुक लिखी थी, one arranged murder, one arrange murder.
याद रखिए आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। क्लियर। हमारे जल शक्ति मिनिस्टर कौन है? दैट इज गजेंद्र शेखावत। ठीक है, गजेंद्र शेखावत। हमारे टेक्सटाइल मिनिस्टर कौन है? स्मृति ईरानी। और इन्होंने एक बुक लॉन्च करी थी जिसका नाम है आपका स्वच्छ भारत रेवोल्यूशन। स्वच्छ भारत रेवोल्यूशन। इस बुक को जो एडिट किसने किया था? परमेश्वरन अय्यर ने। परमेश्वरम अय्यर ने इसका जो है एडिटिंग करी थी। आंसर इसमें Shashi Tharoor is the correct one. कौन से पक्षी को ने एक लॉन्गेस्ट रिकॉर्ड तैयार किया है? वो उड़ा और 12,200 किलोमीटर उसने 11 दिन में कवर किया, अलास्का से न्यूजीलैंड तक। कौन सा आपका जो इसमें पक्षी है? That is bar tailed godwit. Bar tailed godwit में 12,000 किलोमीटर अलास्का से न्यूजीलैंड तक जो है 11 दिन में अपना सफर तय किया। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। इसका दूसरा नाम क्या है? Scientific name Limosa lapponica. Limosa lapponica is a name. और इसको और क्या कहते हैं हम? Jet fighter godwit. Jet fighter godwit कहते हैं। याद रखिए नाम दोनों पूछे जा सकते हैं। आंसर इसमें bar tailed godwit is the correct one. Kapil Dev Kamat जो है इनका हाल ही में देहांत हो गया। ये पंचायती राज मंत्री थे। ये कौन सी आ, सरकार, कौन सी राज्य में बिलोंग करते थे? Bihar. Bihar is the correct answer. Bihar is the correct answer. और कोविड नाइन्टीन के चलते चले इनका देहांत हुआ है। बिहार की बात करते हैं तो फागू चौहान यहाँ के गवर्नर हैं, नीतीश कुमार जो है यहाँ के सीएम हैं अभी तक। Capital is Patna, capital is Patna. Clear. Gautam Buddha wild life sanctuary यहाँ पे है, वाल्मीकि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ पे है, कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ पे है, कंवर झील वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ पे देखने को मिलती है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। गोल्ड मेडल जीता है women event of 2020 Sheikh Russel international air rifle championship में। Sheikh Russel international air rifle championship में गोल्ड मेडल जो है किस विमेन को मिला है 2020 का? तो ये मिला है it's एलेवेनिल, it's Elavenil Valarivan. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा। इला वेनिल वलारिवन को ये अवार्ड मिला है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। और ये अवार्ड जो है मतलब इसने शूटिंग किसने करवाई थी? बांग्लादेश शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन ने इसका जो है शूटिंग करवाई थी। क्लियर। और आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा। और एक चीज़ आपको मैं बता दूं, बांग्लादेश की जो सीएम है उनका नाम है शेख हसीना। करेंसी क्या है इनकी? टका, और कैपिटल है ढाका। और एक चीज़ आपको और बता देता हूँ, मैन कैटेगरी के अंदर, मैन कैटेगरी के अंदर जो है जापान के, जापान के नयोआ ओकाडा, नयोआ ओकाडा को अवार्ड जो है गोल्ड प्राइज मिला था। और हमारे इंडिया के शाहू तुषार, शाहू तुषार को जो है सिल्वर मिला था। ध्यान रखिए मैन कैटेगरी के अंदर जापान के नोया ओकाडा को जो है पहला अवार्ड गोल्ड मेडल, और तुषार दैट इज शशि तुषार को, शाहू तुषार को जो है जो है हमारा सिल्वर मिला था। आंसर इसमें ए बी ऑप्शन बनेगा।
मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने जो है अभी एट्टी नाइन्थ बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करी डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की, तो उसमें से कैंपेन जो है इन्होंने कौन सी लॉन्च करी थी? वो लॉन्च करी है डेट इज कपिला। मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको Kapila, that is Kalam programme for intellectual property literacy and awareness. Intellectual property literacy और अवेयरनेस को फैलाने के लिए, क्लियर। और ये बर्थ एनिवर्सरी कौन सी है आपकी, किसकी है? एपीजे अब्दुल कलाम की। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? Kapila is the correct answer, answer is A option. और हमारा इंटरनेशनल प्रॉपर्टी लिटरेसी वीक जो होता है, इंटरनेशनल प्रॉपर्टी लिटरेसी वीक, ये होता है 15 अक्टूबर से लेकर 23 अक्टूबर तक, क्लियर। और ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन कौन है? रमेश, रमेश पोखरियाल निशंक हैं, ठीक है। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन भी आपको पता होना चाहिए, हेडक्वार्टर है कहाँ पे? जिनेवा, स्विट्जरलैंड के अंदर। और इसके डायरेक्टर जनरल का नाम क्या है? Daren Tang. Daren Tang is the director general. Answer इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा, Kapila is the correct one. Portrait of power, half a century of being at ring side. Portrait of power, half a century of being at ring side जो है एक ऑटोबायोग्राफी है। ये किस पर्सनैलिटी की ऑटोबायोग्राफी है? तो ये है नंद किशोर सिंह जी की, एन के सिंह जी की। और ये हमारे फिफ्टींथ फाइनेंस कमिश्नर हैं, पंद्रहवें पंद्रहवें जो है हमारे फाइनेंस कमीशन चेयरपर्सन है। और इस बुक को जो है पब्लिश किसने किया? रूपा पब्लिकेशन इंडिया ने। रूपा पब्लिकेशन इंडिया ने जो है इसको जो है लॉन्च किया। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। International day eradication of poverty 2020 जो है हमने कब ऑब्जर्व किया? यानी कि गरीबी उन्मूलन दिवस 2020 को किस तारीख को मनाया गया? तो ये मनाया गया 17 अक्टूबर को। आंसर इसमें बी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। और इस साल का जो थीम था वो क्या था? Acting together to achieve social and empowerment justice. जाने के आपका एक एकजुट होके सामाजिक और सशक्तिकरण जो है सबको न्याय पहुंचे, इसके लिए जो है इसका थीम था। और हमने बोला है पॉवर्टी रेट को डिक्लाइन करने के लिए हम 2030 तक जो है हम इरेडिकेट कर देंगे, बोला है, पता नहीं कब होगा कब नहीं होगा, 17 अक्टूबर, ठीक है। तो गरीबी हटाओ वर्ड भी आप याद कर सकते हैं, गरीबी हटाओ। गरीबी हटाओ एक स्लोगन दिया गया था इंदिरा गांधी जी द्वारा पांचवें पंचवर्षीय योजना में, फिफ्थ फाइव ईयर प्लान में दिया गया था। आंसर इसमें 17 October is the correct answer. National police commemoration day is observed every year on which day? Bharat राष्ट्रीय पुलिस स्मृति दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये सेलिब्रेट किया जाता है 21 अक्टूबर को। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, 21 अक्टूबर ये सेलिब्रेट किया जाता है और आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। Who is the chairman and managing director of NTPC, that is National Thermal Power Corporation Limited के जो हेडक्वार्टर जो है चेयरमैन है उनका नाम क्या है? गुरदीप सिंह। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, Gurdeep Singh is the correct answer. Clear, Gurdeep Singh. और बात करते हैं ntpc के। ntpc लिमिटेड जो है न्यू इंडिया न्यू दिल्ली इसके हेडक्वार्टर हैं, 1975 में ये ऑर्गेनाइजेशन बनी थी। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा।
सेबी ने एक मार्केट डेटा एडवाइजरी कमेटी बिठाई, उसके चेयरमैन किसे अपॉइंट किया गया? भारतीय प्रतिभूत और विनिमय बोर्ड ने बाजार डेटा सलाहकार समिति के लिए एक कमेटी बिठाई ताकि एडवाइस प्रॉपर तरीके से हमें मिल सके मार्केट की। तो किसे अपॉइंट किया गया उस कमेटी के चेयरपर्सन, और उनका नाम है माधवी पुरी बुच। आंसर इसमें क्या बनेगा? Madhabi Puri Buch is the right answer, D option बनेगा। सेबी की अगर हम बात करते हैं तो 1988 में बना था, लेकिन जो पावर्स हैं स्टैट्यूटरी पावर्स 12 अप्रैल 1992 को मिलेगी। हेडक्वार्टर इज मुंबई, महाराष्ट्र के अंदर है। Ajay Tyagi is the Ajay Tyagi is the chairperson. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा। एपीवैक कोरोना, एपीवैक कोरोना जो है कोविड नाइन्टीन के लिए सेकंड वैक्सीन जो है लॉन्च करी है कौन सी सरकार ने, कौन से देश ने? तो रशिया की बात हो रही है यहाँ पे, रूस ने ये किया था एपिक एपीवैक कोरोना। इससे पहले जो रशिया ने बोला था स्पटनिक, स्पटनिक फाइव, स्पटनिक फाइव, ठीक है, उन्होंने बोला था कि हमने वैक्सीन निकाल ली है, स्पटनिक वैक्सीन, क्लियर। तो रशिया की बात करते हैं, रशिया की जो दैट इज प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन है। Moscow is the capital, rouble is the currency, clear. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा। कौन सी राज्य सरकार ने एक कैंपेन लॉन्च करी एलिफेंट डेथ को, ताकि जब उनको करंट लगता है इलेक्ट्रोक्यूशन दैट इज विद्युतीकरण से एलिफेंट्स की डेथ होती है, तो इस चीज़ को कैंपेन लॉन्च करेगी ताकि हम इस चीज़ को बंद कर सकें। तो ये वेस्ट बंगाल ने किया है, पश्चिम बंगाल ने। तो वेस्ट बंगाल की अगर हम बात करते हैं तो कोलकाता इज़ द कैपिटल, और जो है ममता बनर्जी यहाँ के सीएम हैं, और इनके जो जगदीश जगदीप धनखड़ जो है यहाँ के गवर्नर हैं। यहाँ पे बहुत सारे नेशनल पार्क हैं, बक्सा नेशनल पार्क है, Neora valley, Neora valley national park, Gorumara, Jaldapara, Jaldapara, Sundarban. So these are the national parks in the West Bengal. Answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा। ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे 2020 का जो थीम था वो क्या था? अक्टूबर 15 को हम ये सेलिब्रेट करते हैं ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे। तो हैंड हाइजीन फॉर ऑल ये आपका क्या था, पूरा का पूरा इस साल का थीम था। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। पार्ले एग्रो ने एक जो है न्यू ड्रिंक लॉन्च करी है बी फिज, तो इसके ब्रांड एम्बेसडर किसे अपॉइंट किया गया है? पार्ले एग्रो ने अपॉइंट किया है प्रियंका चोपड़ा को। आंसर इसमें A option is the correct answer, Priyanka Chopra को किया है। और पार्ले एग्रो की अगर हम बात करते हैं तो इनके जो सीईओ हैं उनका नाम है Sakuna, Sakuna Chauhan, Sakuna Chauhan is the name of Parle Agro. और इनके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई, महाराष्ट्र के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। कार्ल्टन कार्ल्टन चैपमैन जिनका हाल ही में देहांत हुआ है, ये कौन से स्पोर्ट्स के साथ जो है खेल के साथ जुड़े हुए थे? कार्ल्टन चैपमैन, तो ये फुटबॉल के साथ जो है रिलेट करते थे। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। और जो है बात करते हैं फुटबॉल के लिए, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन हमारे हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? आपके द्वारका दिल्ली के अंदर हैं। और प्रेसिडेंट कहाँ पे हैं? Praful Patel is the Praful Patel is the president. FIFA की बात कर सकते हैं हम, football federation international the football association, और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? ज्यूरिख स्विट्जरलैंड के अंदर, और ज्ञानिनी इन्फेंटिनो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स ने अपना एक ग्लोबल एम्बेसडर नियुक्त किया है और एलजी सिग्नेचर किए हैं उन्होंने। तो ये हैं जी कौन? That is the Lewis Hamilton. Lewis Hamilton को अपॉइंट किया गया है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, ए ऑप्शन। एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स जो है आपकी साउथ कोरियन कंपनी है, ठीक है, और इसके जो चेयरमैन है उनका नाम क्या है? क्वांग क्वांग मू हु, क्वांग मू कू, ये कौन है? That is the chairman, ठीक है। और एलजी दैट्स इट, आंसर इसमें क्या बनेगा? Lewis Hamilton is the correct answer. Anti pollution measure जो आपके ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान के लिए किया गया और उसके अंडर किया गया, तो ये कौन से शहर में लागू हुआ? एंटी पोल्यूशन मेजर मतलब पोल्यूशन को खत्म करने के लिए, तो ये लॉन्च किया गया दिल्ली के अंदर। कहाँ पे? दिल्ली के अंदर। दिल्ली के सीएम कौन है? जो अरविंद केजरीवाल हैं, और क्या इनके गवर्नर लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं अनिल बाइजाल। और दिल्ली के अंदर जो है आपका अरुण जेटली स्टेडियम भी है, अरुण जेटली स्टेडियम जिसे आप क्या कहते हैं? फिरोज शाह कोटला। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, दिल्ली। कौन सी इंडियन अमेरिकन स्टूडेंट को अवार्ड मिला है? Three M young scientist challenge of United States. Three M young scientist challenge जो है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर मिला है किसको? अनिका चेब्रुलू को। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा, Anika Chebrolu. Global hunger index 2020 के अंदर इंडिया का रैंक कितना आया है? पहले 102 था, अब इस इस साल हमारा नाइन्टी फोर्थ रैंक है ग्लोबल हंगर इंडेक्स के अंदर। और इस इंडेक्स को जो लॉन्च करता है वो कौन करता है? Concern world wide, concern world wide और एक इसके साथ मिलके well the hunger, well the hunger life के साथ मिलके, वेल द हंगर लाइफ के साथ मिलके, ठीक है, ये दो ऑर्गेनाइजेशन मिलके जो है लॉन्च करती हैं। 2006 में पहली बार किया गया था, अब इस साल का पंद्रहवां आपका जो है इंडेक्स है। क्लियर? आंसर इसमें क्या बनेगा? Ninety fourth is the correct one. Indian tourism statistics 2020 के अंदर कौन सी स्टेट राज्य सरकार की बात चल रही है, हाईएस्ट डोमेस्टिक टूरिस्ट विजिटर वहां पे हुए हैं 2019 के अंदर। 2019 के अंदर जो डोमेस्टिक हमारे जो हुए हैं वो हैं दैट इज़ उत्तर प्रदेश, यानी कि हमारे भारतीय ही पूरे भारतीय ही उस राज्य के अंदर गए हैं, तो Uttar Pradesh is the correct answer. Uttar Pradesh की जो कैपिटल है दैट इज़ लखनऊ, ये लखनऊ जो है गोमती रिवर के किनारे के ऊपर है। चीफ मिनिस्टर कौन है? योगी आदित्यनाथ। एंड अनिल जो है आनंदीबेन पटेल जो है यहाँ की गवर्नर है। दुधवा नेशनल पार्क यहाँ पे देखने को आपको मिलता है। क्लियर? और पीलीभीत टाइगर रिजर्व, और उसके बाद अमनगढ़, अमनगढ़ ये बफर जोन है आपका, that is Corbett national park का। तो these are the tiger reserves. यहाँ पे इन्होंने बोला है डोमेस्टिक टूरिस्ट। अब मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, एक क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी करवाया था, कौन सी स्टेट में फॉरेन टूरिस्ट जो हैं सबसे ज़्यादा गए हैं, फॉरेन टूरिस्ट, क्लियर। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, Uttar Pradesh is the correct answer. International e waste day का थीम क्या था? इंटरनेशनल ई वेस्ट डे 2018 से हम सेलिब्रेट करते जा रहे हैं ये, और इस साल का जो थीम था that is education. Education provide करनी ताकि जो है आप जो है ये प्रॉपर तरीके से ई वेस्ट को रेगुलेट कर सके, ऐसी ना मतलब गंदमंद फैलाएं। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। इंडियन टूरिज्म स्टैटिस्टिक 2020 के अकॉर्डिंग जो है फॉरेन टूरिस्ट का अवार्ड जो 2019 का किसको मिला है, अगेन मैंने आपको बताया था। अभी डोमेस्टिक की बात करी तो डोमेस्टिक में यूपी, तो फॉरेन टूरिस्ट मैंने यहाँ पे क्वेश्चन भी डाल दिया है, तो आंसर इसमें क्या बनेगा, Tamil Nadu is the correct answer. Tamil Nadu में सबसे ज़्यादा फॉरेन टूरिस्ट गए हैं। चीफ मिनिस्टर कौन है यहाँ के, इडापड्डी के पलानी स्वामी, और बनवारी लाल पुरोहित जो है यहाँ के गवर्नर हैं। और यहाँ पे जो है आपके नेशनल पार्क हैं, that is that is Mundanthurai national park, Annamalai, Mudumalai and Sathyamangalam. तो these are the tiger जो है आपके national parks in the that is in the Tamil Nadu. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा। India international food and agriculture week जो है सेलिब्रेट किया गया एक हफ्ता पूरा, तो कब सेलिब्रेट किया गया ये, तो that is 16 से लेके 22 अक्टूबर तक, 16 से 22 अक्टूबर तक ये सेलिब्रेट किया गया। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, 16 से 22 अक्टूबर तक। बात करते हैं यहाँ पे जो इस साल का वर्ल्ड फूड डे जो मनाया गया था 16 अक्टूबर को, ठीक है, और इसका थीम मैंने आपको बताया था grow nourish sustain together our action for our future. World food programme के हेडक्वार्टर कहाँ पे है, रोम इटली के अंदर है। F S A A I आपको पता होना चाहिए, food safety standard authority of India, जिसके जो चेयरपर्सन है उनका नाम क्या है, रीता तियोतिया, रीता तियोतिया, क्लियर। और सीईओ का नाम क्या है, Arun Singhal, Arun Singhal is the CEO. और मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर कौन है हमारे, नरेंद्र सिंह तोमर। नरेंद्र सिंह तोमर जो है मुरैना मध्य प्रदेश से जो है सांसद हैं। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, 16 से 22 अक्टूबर। फर्स्ट विमेन ऑफिसर जो इंडियन एयरफोर्स की, जिनका हाल ही में देहांत हो गया है, इंडियन एयरफोर्स की पहली महिला, तो वो कौन है, विजय लक्ष्मी रामनन। आंसर इसमें क्या बनेगा, Vijay Lakshmi Ramanan is the correct answer. 96 as की एज में इनका देहांत हुआ है। हमारा इंडियन एयरफोर्स की बात करते हैं तो 1932 के अंदर ये बनी थी, और इसके कमांडर इन चीफ तो आपके पता ही है राष्ट्रपति होते हैं, लेकिन इनके चीफ ऑफ एयर स्टाफ होते हैं, तो चीफ ऑफ एयर स्टाफ कौन है, राकेश कुमार सिंह, राकेश कुमार सिंह भदौरिया, ठीक है, याद रखिए इंपॉर्टेंट है। एयर एयर चीफ हमारे, आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा।
इनमें से भारतीय मूल की जो है महिला कौन है जिनको life time achievement business category के अंदर अवार्ड मिला है? Seventeenth annual Stevie award for women in business, सतारवें वार्षिक Stevie awards for women in business जीता है। ये कौन सी भारतीय ने जीता है? तो इनका नाम है सीमा गुप्ता। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, Seema Gupta is the correct answer, Seema Gupta. Clear. और ये डायरेक्टर हैं power grid corporation of India की, power grid corporation of India की जो है ये डायरेक्टर हैं। और अब बात करते हैं पावर मिनिस्टर की, तो पावर मिनिस्टर कौन है हमारे? Rakesh Singh, sorry not Rakesh, it's R K Singh, R K Singh, R K Singh जो है सांसद हैं अरहा बिहार से। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, that is Seema Gupta. Asia power index 2020 के अंदर इंडिया का रैंक कितना आया है? एशिया पावर इंडेक्स के अंदर इंडिया का रैंक है चौथा, फोर्थ रैंक आया है हमारा इंडिया का। तो पहला है यूनाइटेड स्टेट्स, दूसरा चाइना, तीसरा जापान और चौथा इंडिया का अवार्ड नाम आया है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? चौथा is the, fourth is the correct answer Asia power index के अंदर। Next next permanent representative of India to permanent delegation of UNESCO, यानी कि इंडिया से यूनेस्को के लिए परमानेंट डेलीगेशन के लिए किन्हें अपॉइंट किया गया है? तो उनका नाम है विशाल वी शर्मा। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। इन्होंने जावेद अशरफ को जो है रिप्लेस किया है, जावेद अशरफ को। यूनेस्को की बात करते हैं तो पेरिस, पेरिस फ्रांस इसके हेडक्वार्टर हैं। ऑड्रे एजोले, ऑड्रे एजोले जो हैं यहाँ के जो हैं हेड हैं। 16 नवंबर 1945 को ये ऑर्गेनाइजेशन बनी थी। यूनेस्को ने हाल ही में दो, दो, दो डिस्ट्रिक्ट हमारे दो गांव उड़ीसा के, उनको बोला कि ये सुनामी रेडी है, अगर यहाँ पे सुनामी आ भी गई तभी हम रेगुलेट कर लेंगे। और ये कहाँ पे है? वेंकटा रायपुर, वेंकटा रायपुर गंजम डिस्ट्रिक्ट के अंदर, नोला शाही, इट्स नोलिया शाही, नोलिया शाही और जगत सिंहपुर के ऊपर, जगत सिंहपुर के अंदर। क्लियर। तो यह अपॉइंट किए गए हैं जी हमारे Vishal V Sharma. World statistics day 2020 हम कब सेलिब्रेट करते हैं? 20 अक्टूबर को वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे, विश्व सांख्यिकी दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। और इस साल का जो थीम था that is connecting the world with data can we trust. Connecting the world with data we can trust is the theme, very important. National statistical day पूछा जा सकता है आपको। नेशनल स्टैटिस्टिकल डे होता है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को। पीसी महालनोबिस की बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर हम ये सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है, याद रखिए। आंसर इसमें A option is the correct answer, twenty of October. IBA international bank association के नए चेयरमैन किसे अपॉइंट किया गया है? अपॉइंट किया गया है राज किरण राय जी को। राज किरण राय जी को भारतीय बैंक, बैंक संघ के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। और ये है कौन? Actually union bank of India के, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के एमडी और सीईओ हैं। दिनेश कुमार खारा जो है एसबीआई के चेयरपर्सन हैं, नए अपॉइंट किए गए हैं। और आईबीए के जो हेडक्वार्टर हैं that is Mumbai, IBA के हेडक्वार्टर इज मुंबई।
कौन सी कंपनी को चूज किया गया है नासा द्वारा ताकि वो फर्स्ट एवर सेलुलर नेटवर्क बनाएगा मून के ऊपर, पहला सेलुलर नेटवर्क बनाएगा मून के ऊपर, चंद्रमा के ऊपर, तो वो है आपकी नोकिया कंपनी। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा। अब नासा की बात करते हैं, नेशनल एरोनॉटिक्स स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन, और ये जो हेडक्वार्टर कहाँ में है? वॉशिंगटन के अंदर। जिम ब्रेंडनस्टीन यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर हैं, जिम ब्रेंडनस्टीन, क्लियर। और आ, हम बात करते हैं आपके नोकिया की, तो नोकिया की जो कंपनी है वो आपकी फिनिश कंपनी है, फिनलैंड की कंपनी है, और इसके सी सीईओ कौन है? पेका लैंडमार्क। पेका लैंडमार्क इनके सीईओ हैं नोकिया कंपनी के, क्लियर। आंसर इसमें Nokia is the right one. हमारे IWF international weight lifting chamber federation के नए अंतरिम जो है आपके अध्यक्ष के रूप में किन्हें अपॉइंट किया गया है? इनका नाम है माइकल ईरानी। माइकल ईरानी जी को अपॉइंट किया गया है, क्लियर। IWF के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे हैं? बुदापेस्ट हंगरी के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। 1905 में ये ऑर्गेनाइजेशन बनी थी। Michael Irani is the correct one. पाँच सौ रुपये का आपको फाइन में लगेगा अगर आप जो है थूकते हैं रेलवे प्रमाइसिस के ऊपर। ये कौन सी राज्य सरकार ने बोला कि अगर आप रेलवे परिसर के ऊपर आप थूकते हो तो पाँच सौ रुपये का आपको जुर्माना मिलेगा, तो ये मध्य प्रदेश की सरकार ने लॉन्च किया है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। मध्य प्रदेश की जो कैपिटल है वो है भोपाल। शिवराज सिंह चौहान यहाँ के क्या है, जो है सीएम है, और अन, जो है दैट इज़ आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर है। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा। कान्हा नेशनल पार्क यहाँ पे है, Kanha national park forest reserve सबसे ज़्यादा यहाँ पे देखने को आपको मिलता है मध्य प्रदेश के अंदर। और मध्य प्रदेश को हार्ट ऑफ द इंडिया भी कहते हैं क्योंकि बिल्कुल मिडल में पड़ता है। की ऑफ डेक्कन भी कहते हैं, दक्षिण के अंदर की, की ऑफ डेक्कन। एक्चुअली यहाँ पे एक फोर्ट है आसिरगढ़ फोर्ट, उसको कहते हैं। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। Prestigious Nanda Nise life time achievement award जो है ये मिला है किसको? और यूएस के अंदर मिला है ताकि उन्होंने बहुत सारा काम वहाँ पे किया। हरीश कोतेचा जी को ये अवार्ड मिला है, हरीश कोतेचा जी को अवार्ड मिला है। और ये चिल्ड्रन और यूथ के अंदर जो है आप अपना पूरा जीवन व्यतीत कर देते हो उनकी भलाई के लिए, उसके लिए अवार्ड दिया जाता है। और ये अवार्ड जो दिया जाता है that is NAHESI, that is National Association for Education of Homeless Children and Youth, इनके द्वारा जो अवार्ड दिया जाता है। आंसर इसमें Harish Kotecha is the correct answer, A option. Union minister Nitin Gadkari ने अभी वर्चुअली एक फाउंडेशन स्टोन रखा first ever multi modal logistic park के लिए, कौन से स्टेट के अंदर? First model first multi modal logistic park के लिए कहाँ पे? असम के अंदर जो है ये इन्होंने वर्चुअली मीटिंग करी। आंसर इसमें क्या बनेगा? D option is the correct answer. और ये कहाँ पे किया गया है असम के अंदर? Actually that is Jogighopa, Jogighopa के अंदर, क्लियर। और इसका जो फेज है फर्स्ट फेज कब तक कंप्लीट हो जाएगा? 2023 तक कंप्लीट हो जाएगा। और असम के जो सीएम है वो उनका नाम है Sarbananda Sonowal. Jagdish Mukhi is the governor, capital is Dispur. यहाँ पे मानस नेशनल पार्क है, नामेरी, औरांग और आपका काजीरंगा, डिब्रू साइखोवा, तो these are the national parks. Assam में डी ऑप्शन बनेगा।
जैसिंडा अर्डन जो है ये दोबारा से राष्ट्रपति प्राइम मिनिस्टर चुनी गई हैं। ये कौन से देश की प्राइम मिनिस्टर दोबारा से चुनी गई हैं? तो ये न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर दोबारा से अपॉइंट की गई हैं। और इनकी पार्टी का नाम क्या है? New Zealand Labour Party, New Zealand Labour Party, clear. और ये चालीसवीं फोर्टियथ प्राइम मिनिस्टर हैं कहाँ की? न्यूजीलैंड की। न्यूजीलैंड की जो कैपिटल है उनका नाम क्या है? वेलिंगटन, वेलिंगटन। और New Zealand dollar is the currency, New Zealand dollar is the currency. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा। On the trail of Buddha a journey to the east, इस बुक के ऑथर कौन है? On the trail of Buddha a journey to the east पुस्तक के लेखक कौन है? तो इनका नाम है दीपांकर आरोन। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा, Dipankar Aron. DDCA Delhi and district cricket association के नए प्रेसिडेंट अपॉइंट किए गए हैं। ये कौन अपॉइंट किए गए हैं? दिल्ली और जिला क्रिकेट संघ के। तो उनका नाम है रोहन जेटली। ये अरुण जेटली जी के बेटे हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। 30 जून 2021 तक ये अपॉइंट किए जाएंगे। 30 जून 2021 तक इनका कार्यकाल है। Answer is A option. Editors guild के नए प्रेसिडेंट किसे अपॉइंट किया गया है जर्नलिज्म के लिए? एडिटर गिल्ड्स, तो ये हैं Seema Mustafa. Seema Mustafa is the correct answer. और एडिटर गिल्ड बना था 1978 में जर्नलिज्म को अच्छा बनाने के लिए। Book mister prime minister we shrank the dragon, ये पुस्तक जो लिखी है ये किसके, इसके लेखक कौन है? इनके लेखक हैं प्रदीप गुरुहा। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा, प्रदीप गुरुहा। और इस बुक का टाइटल जो है वो क्या है? The battle of belonging, battle of belonging, clear. Battle of sorry जो ये जो है बुक तो इसकी ही है, इनकी ही है। बैटल ऑफ बिलोंगिंग एक बुक है जो किसने लिखी है? शशि थरूर जी ने लिखी है। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा, Pradeep Guruha. Union home secretary of India के जो है अभी करंट में किन्हें अपॉइंट किया गया है? अजय भल्ला जी को अपॉइंट किया गया है। Ajay Bhalla, that is new home secretary. हमारे होम मिनिस्टर कौन है? अमित शाह। पीवीसी कार्ड दिए जाएंगे प्राइस ऑफ रुपी फिफ्टी। कौन से आइडेंटिटी कार्ड को जो है पीवीसी कार्ड की बात करी गई है? पीवीसी कार्ड बनाएंगे ये, that is Aadhaar card. Answer इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा, आधार कार्ड। और आधार कार्ड की जो ये किसके अंडर आता है? Ministry of electronics and information technology के अंदर आता है। और इस इसके हमारे जो मिनिस्टर हैं वो कौन है? रविशंकर प्रसाद। रविशंकर प्रसाद इसके मिनिस्टर हैं। रविशंकर प्रसाद जो सांसद हैं पटना साहिब से, पटना साहिब से। और आधार कार्ड के जो हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके जो चीफ हैं उनका नाम क्या है? That is J Satyanarayana. J Satyanarayanan, ये आईएएस हैं, यूआईडीए के, unique identification authority of India के जो है चेयरपर्सन है। और सीईओ कौन है? CEO is Pankaj Kumar. Pankaj Kumar is CEO. J Satyanarayan is the chairman. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा।
किस देश की कोस्टल गार्ड ने टेस्ट फ्लाइट करी unmanned aerial vehicle Sea Guardian की? सी गार्जियन की जो परीक्षण किया किस आ, किस तट रक्षा बल ने? तो ये किया जापान ने। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा। Japan is the correct answer. Clear? क्योंकि जो है चाइना के चाइना के जो सेनकाकू सेनकाकू आइलैंड है जो ईस्ट चाइना सी के अंदर है, तो उसने वहाँ पे जो है मतलब अपनी हलचल करी, तो जापान ने भी जो है अपने एरियल व्हीकल सी गार्जियन वहाँ पे लगा दिए। जापान की बात करते हैं तो जापान की जो कैपिटल है that is Tokyo. Japanese yen इसकी करेंसी है। अभी नए प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किए गए थे that is Yoshihide Suga, ये नए प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किए गए थे। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। किसने women single title Denmark Open के अंदर जीता है? विमेन सिंगल टाइटल जो है जीता है किसने? That is the Nozomi Okuhara. Nozomi Okuhara ने जीता है। नोजोमी ओकुहारा बैडमिंटन कैटेगरी के अंदर, बैडमिंटन कैटेगरी के अंदर। क्लियर, याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। आंसर इसमें ए बी ऑप्शन बनेगा। अब बात करते हैं यहाँ पे जो आपके डेनमार्क ओपन ये इन्होंने जीता, ठीक है। तो बात यहाँ पे ये है कि जो ये आपकी that is Nozomi Okuhara जो हैं ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? जापान से बिलोंग करती हैं। और इन्होंने हराया किसको था? कैरोलिना मैरिन को। कैरोलिना मैरिन जो है स्पेनिश प्लेयर हैं। क्लियर? अच्छा, एक चीज़ बताइए कमेंट सेक्शन में लिख के, बैडमिंटन की federation, world federation of badminton के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? कमेंट सेक्शन में लिख के आपको मुझे बताना है। First plantation of hing is called S F S F foetida जो है ये स्टार्ट किया गया कहाँ पे? देखिए हमारे इंडिया में हींग कल्टीवेशन तो होती नहीं थी, पहली बार हमने करी है। ये हम बाहर से एक्सपोर्ट करते थे, इंपोर्ट करते थे, नॉट एक्सपोर्ट, इंपोर्ट करते थे, खास करके अफगानिस्तान, ईरान, उज्बेकिस्तान कंट्री से। तो ये जो है आपके कौन से कौन सी स्टेट में? हिमाचल प्रदेश ने लॉन्च किया है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, ठीक है। और ये जो है आपके C S I R Himalayan bio Himalayan bio source technology के जो डायरेक्टर जनरल हैं संजय कुमार, इन्होंने जो है इसके द्वारा वर्क इसका डन किया गया। क्लियर? और आंसर इसमें Himachal Pradesh is the correct answer. Himachal Pradesh के जो सीएम है उनका नाम है जयराम ठाकुर और बंडारू दत्तात्रेय जो है इनके गवर्नर का नाम है। हिमाचल प्रदेश ने अभी वर्ल्ड बैंक के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया था, दैट इज़ बयासी मिलियन डॉलर के लिए एक लोन एग्रीमेंट, ताकि वहाँ के रोड को ट्रांसफॉर्म किया जा सके। क्लियर? आंसर इसमें Himachal Pradesh is the right one. कौन सी कंट्री जो है सेलिब्रेट करेगी पचासवां इंडिपेंडेंस डे मार्च 26 21 को? 26 मार्च 2021 को अपना पचासवां जो है आज़ादी दिवस सेलिब्रेट करेगी, तो वो है बांग्लादेश। बांग्लादेश सेलिब्रेट करेगी। क्लियर? और ये न्यूज़ शेयर किसने करी? ए के अब्दुल मोमेन ने। ए के अब्दुल मोमेन ये कौन है? Foreign minister of Bangladesh. हमारे इंडिया के इंडिया के जो हाई कमिश्नर है बांग्लादेश के अंदर, that is Vikram Doraiswamy, Vikram Doraiswamy.
ठीक है, इन्होंने भी न्यूज़ को शेयर किया। क्लियर। और बांग्लादेश जो है 26 मार्च 1971 को जो है आज़ाद हुआ था by the leader Sheikh Mujibur Rahman, Sheikh Mujibur Rahman. Clear. India और बांग्लादेश ने अभी एक एलपीजी जो है एलपीजी बिजनेस के लिए ज्वाइंट वेंचर की लॉन्च किया बांग्लादेश के अंदर 50-50 की पार्टनरशिप में। बांग्लादेश के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है अब्दुल हामिद और जो इनकी प्राइम मिनिस्टर हैं Sheikh Hasina. Currencies Dhaka is the capital, currencies taka. तो आंसर इसमें क्या बनेगा? Bangladesh is the right one. तो ये था आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन, और आपको इस लेक्चर की पीडीएफ जो है टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिल जाएगी। लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, और इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। दो मेरे पेड कोर्सेज आते हैं, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, इसमें हम जीएस के एमसीक्यू डिस्कस करते हैं, और ये हमारा जीएस कोर्स है, ये थियरी कोर्स है। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट exam की तैयारी कर रहे हैं, SSC, SSC, railway, defence, state exam, state PCS और नेक्स्ट सीई होगा, cet होगा, तो आप ये कोर्सेज परचेज कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, StudyIQ की ऐप आपको डाउनलोड करनी है। जैसे आपने StudyIQ ऐप डाउनलोड करी, स्क्रीन के ऊपर आपको होम पेज नजर आएगा। होम पेज में यहाँ पे बेस्ट सेलिंग कोर्स नजर आएगा। जैसे ही आप होम पेज पे जाएंगे तो व्यू ऑल कर देना, ये कोर्स आपको तीसरे चौथे नंबर पे दिख जाएगा जीएस कोर्स, और ये वाला कोर्स आपको लास्ट में दिख जाएगा। तो जाइए अपने कोर्सेज को परचेज कीजिए और प्रिपरेशन को आगे बढ़ाइए। कल इसका लास्ट डे है परचेज करने का। Thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.